नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में आपका पुनः स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। रियल हथेली है, बहुत खूबसूरत हथेली है। आगे राजयोग बनता हुआ दिखाई दे रहा है, बहुत कमाल का राजयोग। लेकिन अभी वर्तमान स्थिति यहाँ पे देखें तो आपका शुक्र पर्वत से लगा हुआ आपका अंगूठा स्पष्ट तरीके से बता रहा है कि जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से पहले कोई भी व्यापार न करे। अगर आप व्यापार की स्थिति में आते हैं तो संघर्ष बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और धन हानि होगी, क्लियर और कट बता रहा है। व्यवसाय अगर करने की सोच रहे हैं तो बड़ा सोच समझकर व्यवसाय करें, व्यवसाय में नुकसान होने की संभावना ज़्यादा दिखाई दे रही है और करते भी हैं। इसके अलावा अगर कोई ऑप्शन नहीं है तो आप पार्टनरशिप में काम न करें। और ये चीज़ जो है ध्यान रखें कि खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा और ख़ासकर जीवन में धन कमाने की जो अच्छी स्थिति दिखाई दे रही है वो लेट दिखाई दे रही है। 42 ईयर से चीज़ें थोड़ा-थोड़ा ठीक होने बैठ जाएंगी, मैनेज होने बैठ जाएंगी और जीवन काल के 45वें वर्ष के आसपास भाग्योदय स्पष्ट तरीके से दिख रहा है, पूर्ण भाग्योदय है। छप्पनवें वर्ष के बाद भी बहुत अच्छा समय आपका जीवन में आ रहा है, ये स्पष्ट तरीके से बताता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई हैं। दूसरी अगर यहाँ पे एक चीज़ और देखें यहाँ पे, तो आपकी हथेली में एक राजयोग बन रहा है, उसके बारे में भी देखते हैं। ये आपकी जो उंगली है जिसे हम कनिष्ठिका कहते हैं, पूरी तरह से सूर्य की उंगली की तरफ झुकी हुई है और इसका झुकाव बता रहा है कि धन कमाने की जो ललक है आपके अंदर जबरदस्त रूप में है। यहाँ पे ये इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही है। आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स शानदार रहेंगी। आप आने वाले समय में विशेषकर 42 ईयर के बाद अगर देखें तो व्यापार में उतर जाएंगे और 45 ईयर में उत्कृष्ट व्यापारी बन जाएंगे। अगर 42 ईयर से हम देखें, अगर आप नौकरी भी करना चाहते हैं, अभी सु-, अभी से अगर शुरू करते हैं, चाहे प्राइवेट नौकरी हो चाहे सरकारी नौकरी हो, कहीं ना कहीं आप अच्छे पद पे जाएंगे। उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, सफलता आपको जरूर मिलेगी। हाँ, अपने ही बलबूते पे आपको सफलता मिलेगी।
ये यहाँ पे दिखाई देती हुई नजर आ रही है। दूसरा अगर हम बात करें तो आपका बुध का पर्वत भी शानदार है, अच्छी स्थिति में दिखाई दे रही है। वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहेगी, वाणी की शक्ति, वाणी बहुत अच्छा रहेगी आपका। और 46 ईयर से ज़्यादातर संभावनाएं ये दिखाई दे रही है कि जिस काम में भी आप हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे। 42 ईयर से ये बता रहा है हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने बैठ जाएंगे, अपने जीवन काल में योजना बनाकर चलेंगे, इसका विशेष लाभ आपको प्राप्त होगा। और ज़्यादातर जो भी काम आप प्रारंभ करेंगे उसे अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, पूरे अवश्य करेंगे और इसका लाभ भी आपको मिलेगा। आपकी वाणी बहुत अच्छी रहेगी और मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में भी आप माहिर होंगे। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जानेंगे, जो सेल्स और मार्केटिंग के गुण हैं। और व्यापारिक कार्यों में आप विशेष सफलता की भी प्राप्ति करेंगे, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरा अगर हम यहाँ पे देखेंगे, आपकी ये रेखा, ये उंगली सीधी खड़ी है और यहाँ पे बृहस्पति की उंगली से बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी है, लेकिन लगभग बराबर की स्थिति में भी पहुंच रही है। एकाएक कहीं से धन आ जाए, इसकी फितरत ज़्यादा दिखाई दे रही है। और इसके लिए व्यक्ति कहीं ना कहीं जो है शेयर है, सट्टा है, लॉटरी है, जिसमें अचानक धन मिल जाए, ऐसी फितरत बनती है और ऐसे और जो है आकर्षित हो जाता है, जिसमें मान सम्मान प्रतिष्ठा हो, इस प्रकार की तरफ जो है व्यक्ति का खिंचाव कम रहता है। तो थोड़ा ध्यान रखें, आपकी हथेली में दो नंबर का कोई भी काम, चाहे वो शेयर का काम हो, सट्टा का काम हो, लॉटरी का काम हो, इसमें आप पाताल में चले जाएंगे और आपको उबारने वाला कोई नहीं रहेगा। इसलिए ऐसे कामों को आप पूरी तरह से तिलांजलि दे दें, छोड़ दें तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। बृहस्पति की उंगली से बड़ी है, मिडिल फिंगर से हल्की छोटी है, अभिमान तो रहेगा जीवन में, फितरत तो रहेगी, लेकिन चीज़ों में रिस्क लेने की जो ताकत है वो बहुत ज़्यादा रहेगी, जोखिम उठाने की ताकत बहुत ज़्यादा रहेगी और इसमें कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिर कर उठने की ताकत भी रहेगी, जिसे हिम्मती स्वभाव कहते हैं। यहाँ पे बृहस्पति का पर्वत धीरे धीरे पुष्टता की ओर जा रहा है। जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष से आपकी हथेली में राजयोग बन रहा है।
प्रत्येक दिन आपके पास अच्छा खासा पैसा आने बैठ जाएगा। 45 ईयर से कितना आएगा आपके मस्तिष्क शक्ति और आपकी योग्यता के अनुसार। आपको शानदार वाहन का सुख मिलेगा, मनपसंद वाहन का सुख आपको प्राप्त होगा। अपने कमाए हुए पैसों से 45 से और 50वें वर्ष के बीच में अपने शानदार घर का निर्माण करेंगे और एक शानदार व्यवसाय, एक शानदार जो है बिजनेस आपके पास मौजूद होगा। ये तीन सुख जीवन में आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। राजा के समान भी जीवन जिएंगे, ये राजयोग बता रहा है, लेकिन 45 ईयर से ये चीज़ें दिखाई दे रही है। 42 ईयर्स के पहले व्यापार नहीं है, ये मैंने पहले ही आपको क्लियर कर दिया है। दूसरी बात एक बार पुनः क्लियर करना चाहता हूँ, आपकी जो मिडिल फिंगर है ये इस प्रकार से पूरी तरह से झुक रखी है रिंग फिंगर की तरफ। खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा और धन कमाने की जो स्थिति है थोड़ी सी लेट आएगी, बयालीसवें वर्ष से ज़्यादा अच्छी दिखाई दे रही है। और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी शायद आपको करना पड़े, ये दिखाई दे रही है। ये उंगली इस तरह से झुक रखी है, निश्चित रूप से धार्मिक भावनाएं बहुत ज़्यादा रहेंगी, ईश्वर में अच्छा खासा विश्वास रहेगा और अपने इष्ट के प्रति श्रद्धा भावना बनी रहेगी। यहाँ पे अगर हम देखें, एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व बना रहेगा। भावुक किस्म का व्यक्तित्व आपका रहेगा, निष्ठुरता, क्रूरता और खड़ूसपन आपके व्यक्तित्व को नहीं छू पाएगी। लेकिन जल्दबाजी से बचे। अगर जल्दबाजी में निर्णय लेते हैं तो अपने निर्णयों के कारण बहुत बड़ा नुकसान आपको झेलना पड़ेगा। अपने पैर पे आप खुद कुल्हाड़ी मारेंगे, ऐसी स्थिति पैदा हो सकती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और ओवर कॉन्फिडेंस से भी आपको बचा है, बचना है। उतावलापन आपके अंदर ज़्यादा है, इससे थोड़ा संभल के रहना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे देखेंगे वर्तमान में इस प्रकार की लकीरें दिखाई दे रही है जो धीरे धीरे जो है कमज़ोर हो रही है, ख़त्म हो रही है। लेकिन जब शुरुआती दौर था तो इसने निश्चित ही जो है बहुत ज़्यादा प्रभाव आपको दिया है। जब इस प्रकार से राहु की लकीरें होती हैं तो ये जीवन में कदम कदम पर मुश्किलों का सामना करवाती हैं और इसका प्रभाव अभी भी हो है। जैसे अगर हमारे पैर में कांटा चुभता है ना, तो कांटा निकल जाता है, लेकिन उसका जो घाव रहता है वो दर्द करता रहता है। तो उसी तरह है, इसने झटका तो दे दिया, ठीक है ना। लेकिन उसका जो पीड़ा है अभी तक दिखाई दे रही है और 41 ईयर तक इसकी पीड़ा रहेगी। जब जीवन में बयालीसवें वर्ष में आप प्रवेश करेंगे तो तब ये पीड़ा आपकी खत्म हो जाएगी। राहु का जो दोष है वो कहीं ना कहीं जो है बहुत ज़्यादा हानि नहीं पहुंचाएगा। पैंतालीसवें वर्ष में ये शांत स्थिति में आ जाएगा, ठीक है ना। लेकिन अभी ये कहीं ना कहीं कदम कदम पर मुश्किलें दे रहे हैं। रोटी रोजगार को लेके, पैसे रुपए को लेके, आजीविका को लेके हर जगह ये उतार चढ़ाव दे रहा है, आपको परेशान कर रहा है और इसकी वजह से बहुत बड़ी धन हानि हुई है। आप कर्जे में आ गए हैं और कर्जे से इतना परेशान हैं कि उतर भी पाएगा कि नहीं उतर पाएगा, ये चिंता आपको खाई जा रही है। ये चीज़ें आपको परेशान कर रही है। और चाहे नौकरी हो चाहे रोजगार हो, ये अनबैलेंस स्थिति में आ गई है और आपको पता नहीं चल रहा है कि वास्तव में करना क्या है। मानी व्यक्ति जो है रोड के किनारे पे आ जाता है ना, ऐसी स्थिति ये देता है। तो देखिएगा, इसका मैं एक उपाय भेज रहा हूं आपको, वो विधिवत तरीके से करेंगे, निश्चित ही लाभ होगा। दूसरा, मैं एक नौकरी का उपाय भेज रहा हूं, उस उपाय को जरूर करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। और अभी आपको नौकरी करनी ही अच्छी है, व्यापार करना आपके लिए धन हानि को न्योता देना है, व्यापार हानि को न्योता देना है। बयालीसवें वर्ष से आप व्यापार की तरफ जा सकते हैं तो चीज़ें बहुत ज़्यादा नुकसानदायक नहीं रहेंगी। शेयर है, सट्टा है, ट्रेडिंग है, जो भी चीज़ें हैं, ये चीज़ ना करें। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे देखते हैं तो सबसे पहले अगर सूर्य की उंगली देखें, इसके नीचे का भाग ये गड्ढानुमा बना हुआ है और इसका प्रभाव वर्तमान में सबसे ज़्यादा पड़ रहा है। आपके द्वारा जो भी प्रयास किए जा रहे हैं उसमें आप असफल हो रहे हैं, सफलता नहीं प्राप्त कर रहे हैं। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर नहीं रही हैं, वर्तमान में निखर के नहीं आ पा रही हैं। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। अगर हम कहें एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है, तो कोई यहाँ पे अतिशयोक्ति नहीं है। आपकी आर्थिक स्थिति भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन नहीं है, आपका सूर्य का पर्वत बता रहा है। आपको जो यश मिलना चाहिए था, जो कीर्ति आपकी फैलनी चाहिए थी, वो ना के बराबर है। जिसको कहते हैं ना बैंक बैलेंस हो व्यक्ति के पास अच्छा है, वो नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। आर्थिक स्थिति मजबूत नहीं है, कमजोर है।
और इसका कारण है कि कहीं ना कहीं आपके जो शारीरिक चक्र हैं, वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण इसका प्रभाव तमाम आयामों पे पड़ रहा है जीवन के। कहीं ना कहीं आपकी जो शारीरिक स्वास्थ्य है, आपके जो जीवन की खुशहाली है, जो उत्साह है, जो ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको चिंता करनी पड़ रही है। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ नहीं है। और ऐसे में व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाता है, न तो उसको विस्तार मिलता है, न फैलाव मिलता है, न नाम और यश मिलता है, न वो ब्रांड बनकर उभरता है, जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसी स्थिति में अगर आप नौकरी भी करते हैं तो नौकरी में वो ग्रोथ नहीं मिलती है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। क्या करना चाहिए? देखिएगा, सूर्य प्राण है, सूर्य ही सब कुछ है जीवन में। बहुत महत्वपूर्ण है सूर्य, सबसे महत्वपूर्ण है ये सूरज, ठीक है ना। इसको इस तरह से समझे, अगर सूरज की किरणें इस धरती पे ना पड़े तो जीवन की कोई संभावना नहीं होती है, यानी इस पृथ्वी पर जीवन की संभावना खत्म। और आपके शरीर के अंदर जो सूर्य है वो आपकी हथेली में कमजोर है तो जीवन में प्रोग्रेस की संभावना खत्म। और क्या करना है इसको एक्टिवेट करने के लिए? ये अग्नि तत्व का मालिक है, ठीक है ना। और अग्नि तत्व मतलब जीवन प्राण। अगर आपके अंदर जो है, जिसको हम कहते हैं ना कि तापमान, अगर वो धीरे धीरे गिरने बैठ जाए तो जीवन ठीक नहीं रहता है। ये वही है सूर्य। इसको ठीक करने के लिए आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दी जाएगी और सूर्य उपासना दी जाएगी। आपको दिव्य सूर्य क्रिया भी करनी है, सूर्य उपासना भी करनी है। अगर आप विधिवत तरीके से सूर्य क्रिया करते हैं तो निश्चित तौर पे धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और इसका जो प्रभाव है वो आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, फिर जीवन की खुशहाली हो या उत्साह हो, ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। और अगर आप सूर्य उपासना भी करते हैं तो जहां आपके कार्यों को विस्तार मिलेगा, वहीं धन की प्राप्ति बहुत अच्छी होगी। ये आपकी हथेली का सूर्य बता रहा है।
और देखिएगा यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा उभर गया है। शनि के कारण बेवजह की चिंताएँ जन्म ले रही है, या ना कोई ना कोई ऐसी वजहें पड़ रही है जो मन को प्रभावित कर रही है, चिंता में डाल रही है। मन अशांत है बहुत ज़्यादा, मानसिक परेशानी से आप जूझ रहे हैं, ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है और ज़्यादा मात्रा में है। यहाँ पे अगर देखें इस प्रकार से चीज़ें बन रही है, इसे अच्छा नहीं माना जाता है, ये शनि है। जब शनि इस प्रकार से होता है तो भाग्य व्यक्ति को इस्तेमाल करता है। व्यक्ति अगर ऐसी स्थिति में हो तो सबसे पहले रोटी रोजगार खत्म हो जाता है। तो शनि की उपासना जरूर करें। इसके लिए एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, उसको विधिवत तरीके से करें तो लाभ होगा। धीरे धीरे जो है आपका ये बृहस्पति भी गड्ढानुमा बनता हुआ दिखाई दे रहा है और ये सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है। तो ये धन का कारक है, मान सम्मान प्रतिष्ठा का कारक है और धर्म का कारक है। जीवन में इसकी बहुत बड़ी विशेषता है। ये आपकी हथेली में साधारण अवस्था में बैठ गए हैं और आपके अंदर इस समय ये साधारणता देने की कोशिश कर रहे हैं, सामान्य सा व्यक्तित्व देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन नैसर्गिक गुणों को नहीं छोड़ रहे हैं। हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, मानी दूसरों की मदद करने की भावना। आर्थिक पक्ष को अगर ठीक करना है तो जो उपाय दे रहा हूं उनको विधिवत तरीके से करें, लाभ होगा। यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बहुत ज़्यादा बन जाएगा। स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व तो आपका दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आपको सांसारिक सुख और पारिवारिक सुख चाहिए तो बृहस्पति को ठीक करें। और बृहस्पति को ठीक करने के लिए क्या करेंगे, भगवान विष्णु की जितनी हो सके उतनी सेवा करें, आपके लिए बेहतरीन रहेगा। अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो आपकी जो हृदय की रेखा है ये इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है, सीधा आचार्य बृहस्पति से युक्ति बना रही है। बहुत अच्छा। जीवन काल के 45वें वर्ष से 55 ईयर से ऐसी स्थिति जन्म ले रही है कि चाहे आप जीवन में व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी कोई काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन की ओर आप जा रहे हैं। अगर हम दूसरी बात देखें, यहाँ से एक रेखा निकल रही है और इस पे एक भी का आकार बनाती हुई दिखाई दे रही है। जीवन काल के फोर्टी फाइव ईयर से भाग्य आपको सौभाग्य की ओर ले जाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है और जीवन में अच्छा खासा पैसा आपको प्राप्त होगा, ये बता रहा है। और आपके जो पंच तत्व हैं, पंचभूत हैं, फाइव एलिमेंट जिन्हें कहते हैं, आपके शरीर के जो सातों चक्र हैं, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, ये बता रही हैं कि जो आपके इष्ट देव हैं वो भगवान विष्णु हैं। आपके ऊपर इस भू वैकुंठ धाम के स्वामी साक्षात बद्री नारायण जी की विशेष कृपा है। और यदि आप अपने जीवन काल में सही रास्ते पे चलते हैं और अच्छे कार्य करते हैं तो किसी भी काम में आपको बयालीसवें वर्ष के बाद से बहुत अच्छी सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए कभी भी संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा 45 ईयर से आप समाज में खूब लोकप्रियता और सम्मान पाना शुरू कर लेंगे और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से लोग आपको मानना शुरू कर लेंगे। ये स्थिति यहाँ पे बन रही है। लेकिन दो नंबर का कोई भी काम हो, शेयर है, सट्टा है, लॉटरी है, इस चक्कर में ना पड़े। अगर इस चक्कर में पड़ेंगे आप अपने जीवन को बर्बाद कर लेंगे, अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मार लेंगे और इसके जिम्मेदार केवल और केवल आप होंगे। ये आपकी हथेली खुद बता रही है। आपकी मस्तिष्क रेखा बहुत सुंदर है, बड़ी गजब की है। आपका मानसिक स्थिति बहुत अच्छा है, एक सकारात्मक सोच रखने वाले व्यक्ति हैं और ठीक है। और अंत में दो भागों में बंट रही है। एक से ज़्यादा क्षेत्रों से अर्थोपार्जन का प्रयास भी आपके द्वारा किया जा रहा है, ये बता रहा है। जीवन की रेखा इस प्रकार से आती हुई और पूरी हथेली को जो है यहाँ पे पार कर रही है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी, लेकिन स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति आप हैं, अपने मन के मालिक हैं, अपने मन के करने वाले हैं। आपके अंदर जिद्दीपन भी है, उतावलापन भी है और आपके अंदर ओवर कॉन्फिडेंस भी है, जिसके कारण कहीं ना कहीं किसी के अंडर में, किसी के आधिपत्य में काम करना आपको अच्छा नहीं लगता है। और कभी-कभी जल्दबाजी में ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से आपको नुकसान झेलना पड़ता है, फिर पछताना भी पड़ता है। हाँ, मैनेजमेंट की क्षमता अच्छी है, अगर संभल के चलें तो मैनेजमेंट की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी, इसका लाभ होगा और रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना आप अच्छी तरह से जानते हैं, इसका भी लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर देखें ये रेखा धीरे धीरे बढ़ रही है, इसका प्रभाव जीवन पर बढ़ेगा धन के मामले में।
करियर और धन की रेखा मैंने बता दिया है। 45 ईयर से जो है चीज़ें बहुत अच्छी हो रही है। शुक्र का पर्वत देखें, शुक्र का पर्वत आपका पुष्ट और सुंदर अवस्था में है और इसको कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए हथेली में इसी प्रकार पुष्ट होना जरूरी होता है। आपकी हथेली में ये शुक्र सुंदर रूप में उभरा है, तेजोमय अवस्था में है, निश्चित ही ये आपको तेजस्वी बना रहा है और आपकी जो पर्सनैलिटी है उसको भी निखारता हुआ दिखाई दे रहा है। जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, वो आपके अंदर विद्यमान रहेगा। हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता जागिर होगी, ये बता रहा है। लेकिन अभी ये बृहस्पति से पुष्ट है, बृहस्पति कमजोर है, जिसके कारण इसका जो अच्छा प्रभाव है ये नेगेटिव अवस्था में आ रहा है और हमेशा ऐसा ही होता है। जब बृहस्पति इसको कंट्रोल न कर रहा हो तो ये विपरीत परिणाम देता है। ऐसे में व्यक्ति को मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, परिश्रम करता है, तो भी अभाव की स्थिति रहती है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी सुख वास्तव में नहीं मिल पाता है और व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरने बैठ जाता है। तो इसके अच्छे प्रभाव पाने के लिए इसको ठीक करना है, बल्कि इसको नहीं। जब ये ठीक होगा तो इसके परिणाम अपने आप सकारात्मक होने बैठ जाएंगे। तो उम्मीद है आपको जो है ये चीज़ें कहीं ना कहीं जो है समझ में आ रही होंगी। निम्न मंगल देखें और उच्च मंगल देखें तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा और इसका लाभ आगे आने वाले समय में आपको मिलेगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं आपका ये वाला भाग बहुत ज़्यादा अनबैलेंस है, मानी उठ रहा है, तो जब ये उठने बैठ जाता है या बहुत ज़्यादा डाउन होने बैठ जाता है तो सीधा-सीधा मन पे प्रभाव पड़ता है। ऐसे में व्यक्ति का मन गड़बड़ रहता है, ऐसे में व्यक्ति मानसिक परेशानियों से ग्रसित रहता है और कई बार उसका मन व्याकुल हो जाता है, भटकाव की स्थिति में पहुंच जाता है, इमोशनली व्यक्ति परेशान होने लग जाता है और कार्यों में मन नहीं लगता है। बहुत अलग-अलग चिंताएं करनी पड़ती हैं। और यहाँ पे अगर इस प्रकार का चिन्ह हो तो व्यक्ति कई बार ऐसी स्थिति में पहुंच जाता है कि कहीं दूर से घर, घर से दूर चले जाओ या सुसाइड कर लो, ऐसे विचार आते हैं। तो इनको हमें कंट्रोल करना चाहिए। ऐसे में डाइजेस्टिव सिस्टम भी थोड़ा गड़बड़ाने बैठ जाता है और नींद आने में दिक्कतें आने बैठ जाती हैं। तो इसके लिए सबसे पहला उपाय क्या करना चाहिए, जल का जितना ज़्यादा हो सके सेवन करना चाहिए, पानी खूब पीना चाहिए ऐसे लोगों को।
और ऐसे लोगों को एक अच्छी नींद लेने के लिए मेडिटेशन अवश्य करना चाहिए, जो दिव्य योग ध्यान क्रिया है। और दिन में दो बार करना चाहिए, ज़्यादा बार हो जाए बहुत अच्छा, त्रिकाल संध्या की तरह अगर करें वो बहुत अच्छा है, लेकिन कम से कम दो बार करें, एक सुबह करें और एक शाम को करें। और खाना खाने के बाद हमेशा गुड़ का सेवन करें तो ऐसे लोगों के लिए बहुत अच्छा रहता है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। करने की आप कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।